कॉपी पेस्ट करके अगर educational video बनाना चाहते हैं कुछ इस तरह से, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे देखिए कमाल का ये एक आपके पास ये पावर पॉइंट टेम्पलेट है जिसकी मदद से आप educational video बहुत आराम से बना सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे कलर में मैंने बनाए। यहाँ पे एक बार क्लिक करेंगे आपका सवाल आता है, फिर एक बार क्लिक करेंगे चारों ऑप्शन आ जाते हैं, और फिर एक बार क्लिक जैसे ही करेंगे स्टार्ट बटन को, यहाँ पे आपका टाइमर शुरू होता है। और टाइमर के अंदर यहाँ पे म्यूज़िक भी है, तो अगर आपको शायद अभी म्यूज़िक सुनाई ना दे रही हो, लेकिन यहाँ पे बहुत कमाल का म्यूज़िक है। और ये बहुत सारे कलर में मैंने बनाया है और ये सारा मैं आपको बिल्कुल फ्री देने वाला हूँ। लेकिन इसको एडिट कैसे करना है वो बहुत ध्यान देने वाली चीज़ है, नहीं तो आप डाउनलोड कर लेंगे, आपको पता नहीं चलेगा कि इसको एडिट कैसे करना है, इसको वीडियो कैसे बनाया है। ये पूरा जो टेम्पलेट है इसे मैंने बनाया है, इसलिए इसमें कॉपीराइट का कोई इशू नहीं होगा। बहुत सारे कलर में है, यहाँ पे मैं जल्दी जल्दी आपको दिखा देता हूँ। देखिए इतने सारे, और यहाँ पे ये टाइमर भी मैं आपको दे दूंगा अलग से, आप इसका कहीं इस्तेमाल करना चाहें तो कर सकते हैं। देखिए इसका डाउनलोड लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, लेकिन डायरेक्ट डाउनलोड लिंक नहीं मिलेगा, बल्कि आपको मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिलेगा और ये मैं टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दूंगा, वहां से आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, कोई पासवर्ड नहीं, कुछ भी नहीं। तो इसलिए अगर आपने मेरा टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो कर लीजिए, क्योंकि वहां पे आपको इस तरह की बहुत सी चीज़ें मिल जाएंगी जो educational video बनाने में आपकी हेल्प करेंगी। जब आप इसको डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, कुछ इस तरह से ये ओपन होगा और यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ सवाल और जवाब या तो कॉपी पेस्ट कर दीजिए या फिर आप टाइप कर दीजिए। अपने सवाल की जगह में एक बार सवाल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे कर्सर ब्लिंक हो जाएगा, कंट्रोल ए दबाएंगे और इसे डिलीट करके यहाँ पे आप अपने सवाल टाइप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपके चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन को बारी-बारी से बदल दीजिए। जो भी आपका राइट आंसर है, मान लीजिए कि आपने अपना राइट आंसर डी रखा है तो सिंपली ए पे क्लिक करिए और यहाँ से इसे डिलीट करिए और यहाँ पे डी टाइप कर दीजिए। हो गया, आपने डी टाइप कर दिया, बस ये आपका कंप्लीट हो गया। अब अगला यहाँ पे आपको अगला स्लाइड ले लेना है, यहाँ पे अपने सवाल जवाब बदल देने हैं और राइट आंसर अगर इसका बी है तो यहाँ पे बी टाइप कर देना है। जब आप इसको प्ले करेंगे तो राइट आंसर यहाँ पे बी दिखाएगा। अब इसके कलर को भी आप चेंज कर सकते हैं, जैसे ये बी लिखा हुआ है, इसके कलर को चेंज करना है, सिंपली आप इसको सेलेक्ट करिए, यहाँ ऊपर की तरफ जाइए और यहाँ से जो भी कलर आप लेना चाहते हैं वो कलर आप लेके इसको चेंज कर सकते हैं, अपने हिसाब से सारी चीज़ें यहाँ पे बदल सकते हैं, बदलाव कर सकते हैं। तो उसके अलावा जो टेक्स्ट का कलर है आप इसके कलर को बदल सकते हैं, इसके साइज़ को छोटा बड़ा कर सकते हैं। अगर आपका सवाल बड़ा है तो टेक्स्ट के साइज़ को छोटा कर लीजिए ताकि ये बक्से में फिट हो जाए। तो इस तरह से बहुत सारा ये बिल्कुल फ्री है, इतने सारे मैं आपको बिल्कुल फ्री में दूंगा। इसके अलावा यहाँ पे ये जो टाइमर है, ये टाइमर भी मैं आपको दे दूंगा, इस टाइमर का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी पावर पॉइंट टेम्पलेट के अंदर। और इसे मैंने बनाया तो कॉपीराइट का कोई झमेला यहाँ पे आपको नहीं मिलने वाला है। जब ये सारी एडिटिंग हो जाए, सारे सवाल जवाब आप बदल ले, तो आपको क्या करना है, सिंपली सारे सवाल जवाब बदलने के बाद अपने laptop या डेस्कटॉप के स्क्रीन रिकॉर्डर को ऑन करना है, अपने माइक को laptop या डेस्कटॉप जो भी आप यूज़ कर रहे हैं उसके साथ कनेक्ट करना है और इस पूरे टेम्पलेट को प्ले कर लेना है, पूरे प्रेजेंटेशन को प्ले कर लेना है। कहाँ से? सबसे ऊपर यहाँ पे देखेंगे कर्सर अभी जहाँ पे है, जैसे ही कर्सर ले जाएंगे वहाँ पे दिखेगा आपको राइट फ्रॉम बिगिनिंग, और जैसे ही उसे आप क्लिक करेंगे तो जो पहला स्लाइड है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगा। अब स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन है, एक बार एंटर बटन दबाएंगे आपका सवाल आएगा, चारों ऑप्शन आ जाएंगे, यहाँ पे आपको वॉइस ओवर करना है और फिर एक बार एंटर बटन दबाएंगे तो यहाँ पर टाइमर चलेगा और जैसे ही टाइमर ख़त्म होगा यहाँ पे राइट आंसर आ जाएगा। फिर आप एंटर बटन दबाएंगे तो यहाँ पे आपका दूसरा सवाल आ जाएगा और एक बार एंटर बटन दबाएंगे सवाल, उसके चार ऑप्शन आ जाएंगे और फिर एंटर बटन दबाने से यहाँ पे टाइमर शुरू हो जाएगा। इस तरह से आपको वॉइस ओवर करना है, स्क्रीन को रिकॉर्ड करना और बहुत सिंपल सा वीडियो बना सकते हैं। आप जितने पेज यहाँ पे लेंगे, जितने सवाल आप अपने वीडियो में लेना चाहते हैं उतने पेज आपको यहाँ पे बनाने पड़ेंगे। और पेज बनाने के लिए आपको क्या करना है, सिंपल कंट्रोल डी, जिस किसी भी एक टेम्पलेट को आप क्लिक करिए, एक पेज को, एक स्लाइड को क्लिक करिए, कंट्रोल डी दबाइए, उसका डुप्लीकेट बनता जाएगा। तो आप इसके जितने चाहे उतने डुप्लीकेट बना सकते हैं, जितने सवाल लेने हैं उतने डुप्लीकेट पेज बना लीजिए, उतने डुप्लीकेट स्लाइड बना लीजिए। सारे स्लाइड में अपने क्वेश्चन आंसर को टाइप कर दीजिए या फिर कॉपी पेस्ट कर दीजिए और जो राइट आंसर का ऑप्शन है उसे आप चेंज कर दीजिए। फिर स्क्रीन को रिकॉर्ड करके वीडियो बनाइए, यूट्यूब पे अपलोड करिए। तो आज की ये जानकारी आपको कैसे लगी comment करके बताइएगा। इसका डाउनलोड लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है जो कि टेलीग्राम का है। आप टेलीग्राम चैनल पर जाइए, वहां से आप इसको फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।